कांग्रेस की बजाय यदि भाजपा की सरकार आती तो जनता को दो सौ रूपए महीने में ही बिजली मिल जाती। ये बात भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष नंदकुमारसिंह चैहान ने Dabang News के संवाददाता मनीष यादव से विशेष चर्चा में कही। उन्होंने कमलनाथ सरकार को घेरते हुए हर मुद्दे पर विफल बताया। सुनिए आप भी और क्या कुछ कहा चैहान ने।
प्रदेश की कांग्रेस सरकार के खिलाफ भाजपा ने पूरे प्रदेश में घंटानाद आंदोलन किया है। INDORE में इस आंदोलन का नेतृत्व पूर्व भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष नंद कुमार चौहान ने किया। वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, ये उनसे जानते हैं किस तरह से का विरोध प्रदर्शन है आपका।
देखिए, मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार को बनने छः माह से अधिक समय हो गया, आठ माह के करीब हो गए। लोकतंत्र में जो भी सरकारें बनती है उन्होंने जन भावनाओं का आदर करना चाहिए, जन समस्याओं का निराकरण करना चाहिए, जनता से जो वादे किए हैं वो वादों को पूरा करना चाहिए। सरकार बनाते समय कमलनाथ सरकार ने जनता से जो जो वादे किए थे एक भी वादा पूरा नहीं किया है। किसानों का दो लाख रुपए तक का कर्जा माफ करने की बात कही थी, किसान आज ठगा हुआ महसूस कर रहा है। बेरोजगारों को चार हजार रुपये भत्ता देंगे कहा था महीने का, वो आज लाखों बेरोजगार भटक रहे हैं। संबल योजना में बिजली का अधिकतम बिल दो सौ रुपये महीना था, उस योजना को समाप्त करके अब झुग्गी में रहने वाले लोगों के हजारों के बिल आ रहे हैं। बिजली मिल नहीं रही है, बरसात के मौसम में बिजली का आना जाना शुरू है।
नंदू भैया, बस ये बोलना चाहूँगा, आपने अभी बिजली का बोला, तो यदि प्रदेश में भाजपा की सरकार बनती तो क्या आप लोग दो सौ रुपये महीना में जो बिजली गरीबों को दे रहे थे उसे जारी रखते?
निश्चित रूप से संबल योजना तो शिवराज जी ने ही इस प्रदेश में प्रदेश नहीं नहीं बहुत पहले शुरू की थी और हमारे मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज जी का ये रिकॉर्ड है, उन्होंने जो योजना शुरू की उसको अंत तक निभाया है।
ये चुनाव के समय चुनाव के समय चालू हुई थी इसको जहाँ तक किसानों की बात है, अभी आपने बोला किसान खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहा है, उसका कर्ज माफ़ नहीं हुआ है। यदि बात की जाए भाजपा की सरकार की, तो भाजपा की जब सरकार थी तो किसानों पर गोलियां तक चली थी, उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
देखिए, वो जो वहाँ के आंदोलन की घटना है उसको आप बगल में रखें। शिवराज सिंह चौहान ने भावांतर में जितना पैसा प्रदेश के किसानों को दिया है, मालवा का वो इलाका उस बात का गवाह है। और यही नहीं, बोनस के रूप में गेहूं का बोनस, सोयाबीन का बोनस मध्य प्रदेश के किसानों को शिवराज सिंह चौहान की सरकार देते रही है। जीरो प्रतिशत ब्याज पे कर्ज देते रही है। मुख्यमंत्री कन्यादान योजना में सामूहिक विवाह में बेटियों के शादी का पैसा देते रही है। आज एक को पैसा नहीं मिला है।
रोजगार की बात की जाए तो आपने बोला कि रोजगार के लिए वादा किया था और जो भी है प्रदेश के युवाओं से वादा खिलाफी की गई, लेकिन केंद्र की जो भाजपा सरकार है उसमें भी बेरोजगारी बढ़ी है, उनको नहीं जगाएंगे आप ऐसा घंटानाद आंदोलन करके?
नहीं, निश्चित रूप से देखिए, केंद्र की सरकार ने रोजगार के अनेक अवसर खोले हैं। स्किल इंडिया के तहत नहीं, मंदी तो विश्वव्यापी है, उस मंदी को भी हमारी सरकार मजबूती से फेस कर रही है।
मंदी आ गई, मंदी आ गई।
ये वर्ल्ड वाइड है, ये इंडिया में नहीं है, विश्व में मंदी है और विश्व के मंदी के बाद भी हिंदुस्तान मजबूती से अपने पैरों पे खड़ा है, सारे चुनौतियों को स्वीकार करते हुए। Make in India, skill India के माध्यम से लाखों लाखों लोगों को रोजगार के अवसर मिले।
प्रदेश की जो कांग्रेस सरकार है उसमें उथल पुथल मची हुई है, कांग्रेसी आपस में झगड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, तो आपको लगता है जो ज्योतिरादित्य सिंधिया है ये प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष बनने लायक हैं?
देखिए, पूरी कांग्रेस पार्टी ही अक्षम है, ये दिल्ली से लेके तो प्रदेश तक साबित हो चुका है।
और क्या कहेंगे, आपस में झगड़ रहे हैं कांग्रेसी?
देखिए, वो तो जमाना देख रहा है, प्रेस देख रही है, उनकी खुद की जग हसाई हो रही है और ये स्वार्थ के लिए किस तरीके से और किस स्तर तक जाके झगड़ते हैं, ये जनता देख रही है।
तो ये थे हमारे साथ नंदू चौहान जी, भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष। इनका सीधे सीधे कहना है कि कांग्रेस ने जितने भी वादे जनता से किए, किसानों से किए, सब पूरे नहीं किए, वादा खिलाफी की। इसी के खिलाफ आज इन्होंने जो घंटानाद आंदोलन किया, कलेक्टर कार्यालय के सामने सभी भाजपाइयों ने घंटा बजाया। कैमरा पर्सन मंगेश यादव के साथ मनीष यादव, Dabang News, INDORE.